नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पर। 18 जुलाई, पहला सावन सोमवार, सात लोटा जल, एक चुटकी चंदन, सभी कष्ट हो जाएंगे दूर। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। आप सबको पता है आज 18 जुलाई को सावन का पहला सोमवार पड़ रहा है और अगर आपके जीवन में बहुत ज़्यादा कष्ट है, आपके जीवन में कष्ट खत्म ही नहीं हो पा रहा है, तो आपको सात लोटा जल लेना है। छोटा सा आपको चुटकी भर, यानी कि थोड़ा सा चुटकी भर चंदन लेना है। ए, सात लोटा जल के साथ साथ चंदन लेना है। कैसे करना है इस उपाय को बताऊंगा, ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा। लेकिन सबसे पहला काम आप लाइक कर दो। आज पहली बार मुझे सुन रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है ना, और इस बेल आइकन को भी प्रेस जरूर करिएगा। एक चीज़ सबसे पहले आपको बता दूं कि इस उपाय को आप सावन के पहले सोमवार के दिन ही आपको करना है। तो सावन का सोमवार आज पड़ रहा है, तो आज आप इसे करके देखिएगा। थोड़ा सा आपको लाल चंदन लेना है, बिल्कुल चुटकी भर, ठीक है, चुटकी भर लाल चंदन ले लीजिए। और उसके बाद चावल का दाना आपको कुछ दाने आपको चावल के ले लेने हैं, लेकिन साबुत चावल के दाने लेना है। आठ दस ग्यारह दाने चावल के ले लें। उस चावल के दाने को पीला बनाना है, तो पीला बनाने के लिए उस चावल के दाने में पीला चंदन मिला देना, ताकि वो जो चावल है पीला बन जाए, ठीक है। इतना कर लिया। उसके बाद आपको चाहिए बेलपत्र। कितने बेलपत्र चाहिए? इकतीस बेलपत्र की ज़रूरत है और इस बेलपत्र का हमको बनाना है कमल पुष्प। अब देखने यानी कि देखें कमल पुष्प कैसे बनाएंगे, इसे आप अपने तरीके से बना लीजिए। बेलपत्र को अपने हाथों से जोड़कर बना लीजिए, अपने सुविधा के अनुसार इसे बना लीजिएगा कमल का पुष्प। इस बेलपत्र को कमल पुष्प पर बीचों बीच लाल चंदन को डालना है और उस लाल चंदन के ऊपर ये पीला अक्षत यानी कि चावल को रखना है। और उसके बाद अपनी हथेली में रखकर महादेव के शिवलिंग पर रख देना है। और रखने के बाद श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए जैसे जल को चढ़ाते हैं तो जिधर अपना मुख करते हैं उसी तरफ बेलपत्र रखकर सात लोटा जल बारी बारी से उसी तरफ, यानी कि आपको श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए आपको ये जल चढ़ा देना है। और आपकी जो मनोकामना है, जो भी आपकी कामना है, आपको अपने जीवन की जिस कारण से कष्ट है उस कष्ट को ध्यान करते हुए जल को समर्पित कर दीजिएगा।
जब आप जल, सात लोटा जल समर्पित करेंगे तो अपने कष्टों को ज़रूर बोलिए, अपनी कामना ज़रूर बोलिएगा। सावन का महीना बहुत ही शुभ होता है। सावन का महीना भगवान शिव को समर्पित होता है और ख़ासकर सोमवार के दिन। और आज 18 जुलाई को सावन का पहला सोमवार है। भगवान शंकर की पूजन अर्चन करने के लिए सच्चे मन, सच्चे भाव से अगर आप पूजन करते हैं इस सावन के महीने में, वो भी सोमवार के दिन, तो आपके सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। तो दोस्तों, कोशिश की है हमने आपको बहुत अच्छे से समझाने की कि आपको सात लोटा और एक चुटकी चंदन का उपाय कैसे करना है। अगर अभी भी समझ में नहीं आया तो घबराएं नहीं, आप नीचे कमेंट में पूछें। दोस्तों, पहली बार मुझे सुन रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और इस बेल आइकन को प्रेस करिएगा और लिखिएगा ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।